आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है मोहम्मद वैस, मेरे चैनल का नाम है Sky Immigration Consultants. इस वक्त आप मेरी वीडियो देख रहे हैं मेरे YouTube channel Sky Immigration Consultants और मेरे Facebook page Sky Immigration Consultants पे। यूके टूरिस्ट वीज़ा, आपने थंबनेल देखा होगा। मैं इसके बारे में थोड़ी सी मज़ीद बात डिस, डिस्कस करना चाह रहा हूँ, समझाने की कोशिश करना चाह रहा हूँ। जो मुझे पता होता है मैं कोशिश करता हूँ कि आपसे लाजमी शेयर करूँ। यूके का visit apply visit visa apply करना, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, उसमें कोई भी उठ के अप्लाई कर सकता है, यानी जिसके डॉक्यूमेंट्स हैं या जिसके डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं। लेकिन मसला कहाँ पर आता है? मसला आता है अखराजात में, फीसिस में, कंसल्टेंसी फ़ीस में, एम्बेसी की फ़ीस में, डॉक्यूमेंट स्कैनिंग की फ़ीस में, अपॉइंटमेंट की फ़ीस में, और इसकी सबसे बात एंड पे क्या वीज़ा लगेगा। हम लोग जिस कंसल्टेंट के पास जाते हैं जी कि हम लोग कहते हैं जी हमने यूके का वीज़ा अप्लाई करना है, वो बगैर देखे ब्लाइंड पर्सनस की तरह आपके डॉक्यूमेंट्स को असेस किए बगैर आपको कहते हैं जी आपका वीज़ा हो जाएगा। बहुत ब्राइट चांस है जी, आपकी डॉक्यूमेंटेशन जितनी मर्ज़ी वीक हो वो इस बात को नहीं करेगा। उसको क्या होगा, उसको जस्ट और जस्ट अपने जो फीस मिल रही है, अपनी कंसल्टेंसी फ़ीस मिल रही है, उसको उससे वजह है, उसको वो चाहिए, उसको बाकी कोई चीज़, इसको कोई एलिमेंट्स को जो मर्ज़ी हो उसको इस बात से कोई दखलंदाजी नहीं है कि क्या होगा क्या नहीं होगा, एम्बेसी की फ़ीस कितनी होगी, पाउंड का रेट क्या जा रहा है, डॉक्यूमेंट स्कैनिंग की फ़ीस कितनी है, एप्लीकेंट दूसरे शहर से कहाँ जाएगा। आपको पता है कि पाकिस्तान में यूके का केस और आयरलैंड का केस सिर्फ चार जगह जमा होता है, जिसमें लाहौर है, कराची है, इस्लामाबाद है और मीरपुर आज़ाद कश्मीर में, ठीक है, ये आपको केस जमा होगा। बंदा अगर दूसरे सिटी से उसको ऑब्वियसली ट्रैवल एक्सपेंसिव पड़ेंगे। बहरहाल हम इस चीज़ को डिस्कस नहीं करते, हम लोग डिस्कस करने के जो हमारा टॉपिक है उस पर आते हैं। यूके विजिट वीज़ा कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, क्या डॉक्यूमेंटेशन होंगे स्ट्रॉन्ग जिससे वीज़ा लगने के चांसेस होंगे। अब बात यह आती है कि हर किसी का फैमिली मेम्बर यूके में नहीं होता, राइट। अब हर किसी का फैमिली, अगर जैसा मेरे, मैं अपनी बात करता हूँ कि आपको पता हो कि मेरा वीज़ा रिसेंटली ग्रांट हुआ है, मेरे फैमिली मेम्बर्स यूके में हैं पर इतने भी ज़्यादा नहीं है। पर मैंने उनको अगर मिसाल देता हूँ जी कि मेरा फैमिली मेम्बर यूके में कोई है ही नहीं, मैंने फिर भी वीज़ा अप्लाई करना, तो मैं किस तरह अप्लाई करूँगा? तो ऑब्वियसली मैं एज ए टूरिज़्म अप्लाई करूँगा, एज ए टूरिस्ट अप्लाई करूँगा। मैं कहूँगा जी मैं यूके जाना चाह रहा हूँ फ़लाँ पर्पज़ के लिए। अब वो मेरे कागजात क्या देखेंगे, अब वो देखेंगे जी कि भाई साहब ये बंदा जो अप्लाई कर रहा है पाकिस्तान में क्या करता है, क्या इसके सर्कमस्टेंस स्ट्रॉन्ग हैं, क्या इसके टाइज़ हैं, तो फिर वो वीज़ा ग्रांट। अब सर्कमस्टेंस और टाइज़ क्या आते हैं? अब हम लोग कहते हैं जी कि हमारी प्रॉपर्टी को दस करोड़ रुपये की वीज़ा ग्रांट हो जाएगा, ऐसा नहीं है। हमारे अकाउंट में एक करोड़ रुपये पड़े हुए वीज़ा ग्रांट हो जाएगा, ऐसा मुमकिन नहीं है। ऐसा मुमकिन क्यों नहीं, मैं आपकी दो वजह बताता हूँ। जो प्रॉपर्टी है, शायद आपने प्रॉपर्टी किसी को सेल की हुई हो, आपने पैसे ले लिए हो, ट्रांसफ़र करवानी हो, कहानी ख़त्म, ये आपको सर्कमस्टेंस नहीं आते। अब आपके अकाउंट में एक करोड़ पड़ा हुआ है, आपने शायद एक करोड़ पे किसी से लिया हो, उधार लिया हो, या आपने किसी का देना हो, या कुछ भी ब्लैक मनी हो, कुछ भी, तो वो भी सर्कमस्टेंस में नहीं आती। सर्कमस्टेंस में क्या आता है? सर्कमस्टेंस में आपकी एक पोटेंशियल जॉब, एक आपका अच्छा बिजनेस, रनिंग बिजनेस, अब उसमें क्या होता है, उसमें चीज़ें क्लियर हो जाती हैं, बंदा की रेगुलर इनकम हो रही है, रेगुलर इनकम के साथ बंदा जो डिक्लेयर कर रहा है वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म पे, जी मेरी इतनी इनकम है, मेरा इतना एक्सपेंस है, और वो जब पीछे सिक्स मंथ्स का रिकॉर्ड देते हैं जो वाकई इसकी एक्चुअल जो आ रही है पर्टिकुलर की चीज़ें हो रही हैं, तो वो इस पास इस बिहाफ पे आपको वीज़ा ग्रांट करेगा। आपकी फैमिली होती है, आपकी फैमिली क्या होता है, आपने देखा होगा जो अक्सर यूके के वीज़ा रिफ्यूज हो रहे हैं उस पर एक ऑप्शन आ रहा है एफ आर सी आपका फ्रेश नहीं है, दो हज़ार बाईस का लगा दिया, दो हज़ार इक्कीस का लगा दिया या दूसरा, तो वो आपको पता है कि जब रिलेशन ख़त्म हो जाता है तो उसमें रिकॉर्ड ख़त्म हो जाता है, तो वो ये कहते हैं हमें फ्रेश दो। फ्रेश मतलब ये है कि लास्ट मंथ का हो, लास्ट वीक का हो, लास्ट डेज़ का हो, या फिर इतना दो तीन महीने पुराना भी चलो एक्सेप्टेबल, लेकिन ज़्यादा पुराना ना हो। अब वो इसमें ये देखते हैं जी वाकई इसमें बीवी बच्चे इनके शो हो रहे हैं, इनकी कोई अलहदगी तो नहीं होगी, तो इस बिहाफ पे वो वीज़ा आपको ग्रांट करते हैं आपके सर्कमस्टेंस के बिहाफ पे, ना कि बैंक स्टेटमेंट। अब मिसाल के तौर पे अब अब लोग कहेंगे जी कि बैंक स्टेटमेंट कितनी ज़रूरी है इसके लिए। बैंक स्टेटमेंट लाजमी ऑब्वियसली ज़रूरी है, आपको ज़रूरी इसलिए है कि आपका बैंक स्टेटमेंट से ये होता है आपको कि आपने वीज़ा अप्लाई करना तो आप ये शो करते हैं जी कि मेरी स्टेटमेंट में इतने पैसे हैं, ठीक है। अब आपने शो करना जी कि मैं जा रहा हूँ यूके, मेरा तीन सौ पाउंड का होटल है, आठ सौ रुपये पाउंड, आठ सौ पाउंड की टिकट है और मैंने शॉपिंग करनी है, खाना पीना, तो आपको एटलीस्ट अकाउंट में आपने पंद्रह सौ पाउंड एक्सपेंस शो करने for ten to day ten days के टूर के लिए आपने पंद्रह सौ पाउंड शो कर दिए। अब आपके अकाउंट में अगर पड़े भी अठारह सौ पाउंड है तो आपको वीज़ा कभी भी ग्रांट नहीं होगा, ये बात नशीन कर लें। क्यों? उसकी वजह यह है कि आप अपना वो कहेगा वीज़ा ऑफिसर, आप अपना एक जो एक हैवी अमाउंट है, जो आपका एक पांचवा हिस्सा अपनी आपकी सेविंग का आप जाके एक्सपेंस करना चाह रहे हैं, तो आपने इस चीज़ को अगर अप्लाई करना चाह रहे हैं तो आपने उसको डिटेल में समझाना है वीज़ा रिक्वेस्ट लेटर में, वीज़ा कवरिंग लेटर में, जी मेरी ये रेगुलर इनकम है, मैं जेन्युइन टूरिस्ट हूँ, अगर मैं पंद्रह सौ पाउंड खर्च कर रहा हूँ, मेरे पास पीछे तीन सौ पाउंड है, तो मैं आके रिकवर कर सकता हूँ। क्यों? मैं बिजनेस मैन हूँ, क्यों? मेरी जॉब है और मेरी जो जॉब है वो एक अच्छी है, मेरी इतनी इनकम है, मेरी इतनी सैलरी है, तो इस पे आपको वीज़ा ग्रांट होगा। अब अक्सर मैं आपको आपको मैंने लास्ट टाइम भी कहा था कि जब मैंने अपना वीज़ा अप्लाई किया तो मेरे अकाउंट में बिलो दी वन लाख अमाउंट थी, लेकिन मेरा वीज़ा ग्रांट हुआ। क्यों? उनको मैंने बताया था मैंने पैसे उठा के ही सारे यहाँ पर लगाए हैं, इन्वेस्ट किए हैं, और लेकिन मैंने अपना जो प्लान दिया मैंने अक्टूबर कर दिया, मैंने कहा मैं शायद थोड़ी सेविंग कर लूँ तो मैं अपना टूर करना चाहूँगा, तो उन्होंने मुझे वीज़ा ग्रांट कर दिया। अब चीज़ें ये होती हैं कि बेशक आपको मैंने बताया, आपको शायद पता होगा, मैंने वीडियो लगाई थी कि हमारे एक जो हमारा ऑफिस है वहाँ साथ ही हमारे एक ऑफिस है गाड़ियों का, उनके फादर के लिए अप्लाई किया था, उनके पेरेंट्स के लिए अप्लाई किया था, उनके टेन इयर्स का बैन था और उन पर उनके अकाउंट में पचास हज़ार रुपये की अमाउंट थी, लेकिन दोनों की बैन भी ख़त्म हुआ था, हमने करवाया था और वीज़े भी ग्रांट हुए थे यूके के।
अब कहने का मतलब ये है कि आप अगर वीज़ा अप्लाई करना चाह रहे हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आपके अकाउंट में इतने ही लिमिटेड पैसे हो, जिसका कंसल्टेंट कहते हैं आप इतनी स्टेटमेंट बनवाएं, फलां करें, ऐसा नहीं। लेकिन जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हों वो जेन्युइन हो, आपका सोर्स ऑफ इनकम जेन्युइन हो, आपकी डॉक्यूमेंटेशन पोटेंशियल हो, ताकि वीज़ा लेने के चांसेस उतने ज़्यादा से ज़्यादा हो। हाँ, एक चीज़, अगर आप स्पॉन्सर में अप्लाई करना चाह रहे हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आपके पास ट्रैवल हिस्ट्री हो, ये चीज़ क्लियर होगी। हाँ, अगर आप अगर आप होटल बुकिंग अप्लाई करेंगे तो आपकी ट्रैवल हिस्ट्री नेसेसरी है। ये सब कुछ देख के वीज़ा अप्लाई करें। आपसे मैं रिक्वेस्ट ये करूँगा, वीज़ा अप्लाई करने से पहले कम से कम किसी प्रॉपर कंसल्टेंट से डॉक्यूमेंटेशन असेस करवा लें। अगर आपसे वो चार्जेस लेंगे, देखें बात आप क्लियर कर दूँ, हमारे से मिलने की कोई चार्जेस नहीं है, हम लोग फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं, लेकिन हम डॉक्यूमेंट असेसमेंट के फाइव थाउजेंड चार्ज कर रहे हैं, हमने स्टार्ट कर दिया है। उसकी वजह यह कि हमें डॉक्यूमेंटेशन बहुत आते हैं, हम सबको प्रॉपरली टाइम नहीं दे पाते। हम लोग यहाँ पर कमाने के लिए आते हैं, हम लोग इस तरह हमारे साथ मिलने वाले बहुत हैं, प्यार बहुत करने वाले बहुत ज़्यादा हैं जो आते हैं डॉक्यूमेंटेशन लेके। जो हम आपसे फाइव थाउजेंड चार्ज करेंगे वो हम आपके जो हमारी कंसल्टेंसी फ़ीस है ट्वेंटी थाउजेंड वो उसमें एडजस्ट हो जाएगा, उसमें माइनस हो जाएगा। हम आपको उसमें बताएंगे जी कि आपकी जो वीज़ा एप्लीकेशन आप अपना अप्लाई करना चाह रहे हैं उसमें कितने चांसेस हैं, अगर वीक है तो उसको आप मज़ीद बेहतर कर लें। तो ये थी इन्फॉर्मेशन यूके से रेलिवेंट। उम्मीद करता हूँ आपको सब कुछ क्लियर हुई होगी, समझ आई होगी। मज़ीद इन्फॉर्मेशन हमारे फेसबुक पेज और Sky Immigration Consultants YouTube channel पर ही है। बाकी हमारे आप, आप ऑफिस भी विजिट कर सकते हैं। और हम लोग कोई डन बेस पे काम नहीं करते, ना ही तो हमारे पास वीज़े होते हैं, ना ही तो हम लोग के श्योरिटी पे काम करते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, दोबारा मुलाकात होगी बहुत जल्द कोई नई इन्फॉर्मेशन के साथ। बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज़।